scindia राजवंश या shinde राजवंश, जिसे scindia या shinde घराना के रूप में भी जाना जाता है, एक मराठा वंश है जिसने 18वीं शताब्दी के मध्य से लेकर 1947 में भारत की स्वतंत्रता तक मध्य भारत के gwalior राज्य पर शासन किया था। इस वीडियो में हम देखेंगे scindia वंश के कुछ उल्लेखनीय शासक और सेनापति। scindia वंश के संस्थापक Ranoji Scindia थे। उन्होंने Peshwa Baji Rao एक की सेना में एक सैनिक के रूप में अपना करियर शुरू किया और मराठा साम्राज्य में एक शक्तिशाली कुलीन बनने के लिए रैंकों के माध्यम से तेजी से बढ़े। उन्होंने 1761 में पानीपत की लड़ाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जहां उन्होंने मराठा सेना की कमान संभाली और अहमद शाह दुर्रानी के खिलाफ सफलतापूर्वक लड़ाई लड़ी। Ranoji Scindia की सैन्य सफलताओं और राजनीतिक कौशल ने scindia राजवंश के सत्ता में आने की नींव रखी। Mahadaji Scindia मराठा साम्राज्य के सबसे प्रमुख सेनापतियों में से एक थे और scindia वंश के सबसे शक्तिशाली शासकों में से एक थे। उन्होंने scindia क्षेत्रों का विस्तार किया और 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनके नेतृत्व में scindia सेना ने रोहिलों, जाटों और अंग्रेजों को हराया और वे दिल्ली के वास्तविक शासक बन गए। Mahadaji Scindia ने gwalior में scindia स्कूल की भी स्थापना की, जो अब भारत के अग्रणी शैक्षणिक संस्थानों में से एक है। Daulat Rao Scindia 1794 से 1827 में अपनी मृत्यु तक gwalior के शासक थे। वे कला और साहित्य के संरक्षक थे और उन्होंने gwalior में scindia स्कूल की स्थापना में मदद की। Daulat Rao Scindia ने ब्रिटिश east india company के खिलाफ लड़ते हुए एंग्लो मराठा युद्धों में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने 1804 में अंग्रेजों के साथ एक गठबंधन बनाया, लेकिन बाद में पक्ष बदल लिया और पिंडारियों में शामिल हो गए, जो डाकुओं के एक समूह थे जिन्होंने ब्रिटिश क्षेत्रों पर छापा मारा था। इसके कारण द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध हुआ, जिसमें अंग्रेजों ने scindia सेना को हराया। जयाजीराव scindia 1834 से 1886 तक gwalior के महाराजा थे। वे एक उल्लेखनीय शासक थे जिन्होंने शिक्षा, स्वास्थ्य, कला और संस्कृति को बढ़ावा दिया और पूरे राज्य में कई स्कूलों और अस्पतालों की स्थापना की। वह एक कुशल सैन्य कमांडर भी थे और कई अभियानों में gwalior सेना का नेतृत्व किया, जिसमें दक्षिण अफ्रीका में एंग्लो-बोअर युद्ध और प्रथम विश्व युद्ध शामिल थे। बोअर युद्ध के दौरान उनकी सेवाओं की मान्यता। वह अपने परोपकार और धर्मार्थ कार्यों के लिए भी जाने जाते थे, विभिन्न संस्थानों को बड़ी रकम दान करते थे। एक दूरदर्शी शासक, सैन्य रणनीतिकार और परोपकारी के रूप में विरासत को पीछे छोड़ते हुए 1925 में उनका निधन हो गया। जीवाजीराव scindia scindia वंश के अंतिम शासक थे और उन्होंने 1925 से 1947 में भारत की स्वतंत्रता तक gwalior के महाराजा के रूप में सेवा की।
जीवाजीराव scindia एक भारतीय राजकुमार और सरकारी अधिकारी थे और 1925 से उन्नीस तक britishraj के दौरान मध्य भारत में gwalior की रियासत के शासक महाराजा थे, जब भारत ने ब्रिटेन से स्वतंत्रता प्राप्त की थी। भारत की स्वतंत्रता के बाद gwalior की रियासत को भारतीय संघ में एकीकृत किया गया था और महाराजा जीवाजीराव scindia को PrivyPurse, कुछ विशेषाधिकार और भारत सरकार द्वारा gwalior के महाराजा की उपाधि का उपयोग किया गया था, जिसे उन्होंने अपनी मृत्यु तक धारण किया था। वे स्वतंत्र भारत में एक महत्वपूर्ण राजनीतिक हस्ती थे और 1956 तक मध्य भारत राज्य के राजप्रमुख governor के रूप में कार्य किया। महाराजा जीवाजीराव scindia भारतीय राष्ट्रीय congress के एक प्रमुख सदस्य भी थे और उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाई। इसके अतिरिक्त वह एक उत्सुक खेल उत्साही थे और उन्होंने भारत में खेलों के विकास का समर्थन किया, विशेष रूप से क्रिकेट में। ये scindia या shinde वंश के कुछ उल्लेखनीय शासक और सेनापति हैं। राजवंश का समृद्ध और जटिल इतिहास रहा है और कई अन्य प्रभावशाली व्यक्ति थे जिन्होंने इसके उत्थान और पतन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अपने शासन के अंत के बावजूद scindia परिवार भारत के इतिहास और सांस्कृतिक विरासत का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बना हुआ है।